Daughters Day के मौके पर तलाकशुदा कपल राजीव सेन और चारू असोपा ने बेटी जियाना को विश करते हुए एक लवली पोस्ट शेयर किया है और दोनों फिर से एक साथ नजर आए हैं, जिस पर लोगों ने सवाल खड़े कर दिए हैं। लोगों का कहना है कि जब आप तलाक के बाद भी इस तरह से मिलते हो तो साथ में क्यों नहीं रहते, पुरानी बातों को भुलाकर फिर से साथ में आ जाओ। तो चलिए आपको दिखाते हैं लोगों के सारे रिएक्शंस। बी टाउन के पॉपुलर स्टार्स राजीव सेन और चारू असोपा भले ही तलाक लेकर अलग हो गए हों, लेकिन अपनी बेटी जियाना के लिए वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और अक्सर मिलते रहते हैं। एक्स कपल अपनी बेटी के साथ में को-पैरेंटिग कर रहे हैं। अब डॉटर्स डे के मौके पर राजीव और चारू ने अपनी बेटी के साथ एक प्यारी सी पोस्ट शेयर की और उसे विश किया। डॉटर्स डे के मौके पर राजीव और चारू ने अपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक जॉइंट पोस्ट की, अपनी बेटी को प्यारे अंदाज में विश किया। शेयर की गई फोटो में चारू को जियाना की गोद में लिए हुए बप्पा के साथ पोज देते हुए देखा गया, जबकि राजीव उन्हें गले लगाते हुए नजर आए। उन्होंने बेटी को विश करते हुए लिखा, हमारी नन्ही राजकुमारी को डॉटर्स डे की शुभकामनाएं। मम्मा और पापा आपको बहुत प्यार करते हैं, बहुत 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 ज्यादा। राजीव ने भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से जियाना के साथ एक रील भी शेयर की, जिसमें वो उनके साथ खेलती हुई नजर आ रही थी। राजीव की रील भी चारू की लोकेशन पर शूट की गई थी, जिसे शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा, मेरी खूबसूरत राजकुमारी Gianna, happy daughters day, mummy और पापा तुम्हें सबसे ज्यादा प्यार करते हैं। बता दें कि राजीव और चारू ने गणेश चतुर्थी के उत्सव को भी एक साथ सेलिब्रेट किया था, जिसकी कुछ झलकियां राजीव ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से भी शेयर की थी। फोटोज में चारू को रेड कलर की लॉन्ग ड्रेस में देख सकते हैं, वहीं राजीव व्हाइट शॉर्ट्स और ग्रे टी शर्ट में नजर आ रहे थे। वहीं उनकी बेटी लहंगा चोली में बेहद क्यूट लग रही थी। इस दौरान तीनों साथ में बेहद खुश दिख रहे थे, लेकिन लेकिन लोगों को उनका ये साथ कुछ अटपटा सा लगा। दोनों को एक साथ देखने के बाद लोगों ने कई सवाल उठाए और अपने मिक्स रिएक्शन दिए। आइए आपको दिखाते हैं। एक यूजर ने लिखा, इन लोगों का अलग लेवल चल रहा है। वहीं एक और यूजर लिखते हैं, आप लोगों की प्रॉब्लम ही क्या थी जो डिवोर्स ले लिया। हमारे यहाँ डिवोर्स के बाद शक्ल भी नहीं देखते लोग, आप साथ ही क्यों नहीं हो जाते, अपने बेबी के लिए अच्छा है, अब आप फिर से एक हो जाओ, नाइस जोड़ी। वहीं एक और यूजर ने लिखा, बहुत बहुत ज्यादा प्यार होता बच्चे से तो डिवोर्स नहीं करते आप लोग। वहीं एक और यूजर लिखते हैं, अब दोनों अगेन से शादी कर लो, अपने ईगो को साइड रखकर। वहीं एक और यूजर ने लिखा, डिवोर्स क्यों लिया, अलग रहते पर डिवोर्स नहीं लेते। वहीं एक और यूजर ने लिखा, डिवोर्स के बाद भी साथ हो, क्या अजीब रिश्ता निभा रहे हो। वहीं एक और यूजर लिखते हैं, राजीव सेन ने जिस बात से डिवोर्स लिया, कोई भी चीज फैमिली से बड़ी नहीं होती, उसका जो भी पास्ट हो प्रेजेंट सिचुएशन में वाइफ थी ना। तो इस तरीके के मिक्स रिएक्शन लोगों ने दिए हैं, लेकिन लोगों के रिएक्शन भी कहीं ना कहीं ये इंडिकेशन देते हैं कि राजीव और चारू असोपा फिर से एक हो जाएं। लेकिन ऐसा होता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल आप क्या कहना चाहेंगे इस पर हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।